हेलो एवरीवन वेल्कम बैक टो दे चैनल सिंप्ली मैथ्फोविया तो आसकी वीडियो में एम गोईंग टू दू सम इंटिग्रेशन ऑफ मॉडुलर्स फॉंक्षन कुछ इंटिग्रेशन प्रॉब्लम्स है मॉडुलर्स फॉंक्षन की तो उन्हें आप कैसे इंटिग्रेट करेंगे की बहुत सिम्पल अगर आप इसका बना आप तो बहुत ही इस टैप के अगर इंटिग्रेशन आँपको दिये गया हो उसको सॉल्व करने की नोरी हो सबसे पहले मैथमेट्मेटिकली करेंए इसको मैथमेट्रिक्ली करेंगे बहुत बहुत safety fx dx होता है basically a to b integration of a to b fx dx तो क्या represent करता है तो simply represent the area bounded by the curve y equal to fx and the x-axis and the line x equal to a to b तो basically यह represent करता है तो हम क्या करेंगे जो भी आपको यह function given है जैसे है mod x minus 2 given है mod x plus 2 given है इस तरह से तो उलका हम graph drop करेंगे और area find करेंगे इस intervals में ठीक है और find करके आप उसको simple add कर दो गया जो भी आएगा जैसे भी उसको हम देखेंगे अभी सबसे पहले चली start करते हमने पहली problem से तो सबसे पहले हम first problem को proper method से करेंगे और इसको geometrically कैसे solve करेंगे फिर वो देखेंगे तो first problem क्या है आपको integrate करना है 0 to 4 mod of x minus 2 dx ठीक है यह सारी जो भी problem से इसको linear functions वाले हैं क्योंकि अब उसमें क्या होगा कि वह line होगी यह triangle form होगा तो उसके area आप easily का सकते हो ठीक है तो जैसे 0 to 4 mod of x minus 2 dx ठीक है तो अब इससे क्या करेंगे अगर इससे हम integrate करना है नॉर्मल जब इससे integrate करना है तो हम इससे क्या करेंगे 0 to 2 आपको यह given है ठीक है तो अब इससे हम break करेंगे into root 2 और 2 to 4 में ठीक है यह हो जाएका x minus 2 dx तो आपको किस interval में break करना है वह आप इहां से जो भी mod के अंदर दे रखा है ठीक है उसके roads निकाल लो या उसको solve कर लो solve करके जो भी x की value आएगी उसमें intervals में उसको break करेंगे ठीक है तहाँ पे x की value 2 x और दूसरे लिए 2 to 4 mod of x minus 2 dx तो यहां पर यह आजाएगा minus 0 to 2 ठीक है और यहां पर यह positive होगा तो यह सिंपल हो जाएगा इस 2x एक है अब यह इंटेग्रेट कर लिया वियो हो जाएगा 2x minus यह लिमिट रबार हो जाएगी 0 to 2 यहां पर आजाएगा अपर x square by 2 minus 2x limit 2 to lower limit 2, upper limit 4 एब यह सिंपलिफाई कर लिया तो जाएगा 4 minus 2 plus 8 minus 8, sorry, this is minus 2 minus 2 is equal to 2 plus 2 is equal to y integration की value थी यहागी 4 अब आते हम इसको geometrically कैसे solve करेंगे तो geometrically अब जब graph करोगी mod of x minus 2 का तो क्या होगा just mod x का translation हो जाएगा to unit site में ठीके इस तरह से हमारा graph होगा तो mod x minus 2 का अब हमें क्या निकालना है हमें integration करना था जीरो से लेके 4 तक्स जीरो से लेके 4 के बीच में आपके यह दो जो triangle बन रहें हम इनका area निकालके sum कर देंगे तो पहला वाले triangle है तो हमने half लिया बेस इसका कितना length कितनी base की 2 और height कितनी 2 plus जो second वाले triangle है उसका half ठीक है triangle के एरिया का formula लगा है half पेस कितने हैं यहां भी 2 unit है तो 2 और height यहां पे भी x equal to 4 में mod of x minus 2 यहां पे भी आपका 2 हाइट भी यह हो गया ठीक है अब इसको जो solve करोगे यह जाएगा 2 plus 2 which is equal to 4 जो बहुत है very simple है अब just graph draw करो area निकालो और add them ठीक है now the second problem is हमें integrate करना है minus 5 to 5 mod of x plus 2 को integrate करना है upper limit है 5 और lower limit है minus 5 ठीक है तो अगर आपको mathematically करना हो तो हम क्या करेंगे इसको break कर देंगे minus 5 to minus 2 ठीक है पहला अगर आपको mathematically करना है तो minus 5 to पहला जो हम लेंगे minus 2 mod of x plus 2 dx to minus 2 to 5 में और फिर आप इसे इसलिए integrate कर सकते हो उसमें value negative हो जाएगी तो minus x plus 2 हो जाएगा और यह हो जाएगा आपका positive x plus 2 होगा फिर integrate कर लेंगे जैसे हमने उपर रहली first problem में की ठीक है तो आप इसे solve करोगे जब अब हम उसको जब इससे solve करेंगे जो में आपको इससे solve करेंगे तो आपको यह ग्राफ हो गया mod x plus 2 का ठीक है और minus 5 to 5 करना है तो यह जो triangle है और यह जो triangle है दोनों का area कितना है पहली बाले triangle के लिए half base into height base तो base की length कितनी 1 2 3 unit है तो 3 और height भी 3 है ठीक है minus 5 पे इसकी value 3 आ रही height 3 length second वाला जो है तो 1 by 2 और उसका जो base है 7 है आप count कर लो 1 2 3 4 5 6 7 unit और height भी आपके 7 है क्योंकि x equal to 5 height पे y की value 7 होगी 7 हमारी height है अब इसको solve कर लेंगे तो हो जाएगा 1 by 2 just 1 by 2 49 तो उनों को जब solve किया तो यह आएगा 58 by 2 which is equal to 29 ठीक है तो geometry से करना बहुत ही simple है यह calculation करने में हो सकते हैं तो में भी थोड़ा मोड़ा गरबर हो जाएगा तो इस तरीके से बहुत ही आप इसको solve कर सकते हो ठीक है now the third problem is 0 to 4 mod of x plus mod x minus 2 dx इसको हम क्या करेंगे इसको ब्रेक कर लिया हमने 0 to 4 mod of x dx plus 0 to 4 mod of x minus 2 dx तो दोनों का अलग अलग integration निकालके हम प्राइड कर लेंगे ठीक है तो 0 to 4 mod x dx के लिए बिसकलिए आपका यह वाला जो area है तो कि यह वाला जो area है तो यह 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 जो area है तो यहां पर half base 4 length height 4 यहां पर आपका आ जाएगा यह 8 ठीक है और जब यह वाला करेंगे यह आपका graph है यह आपका graph है अब जब इसका निगालेंगे 0 to 4 के बीच में तो यह वाला part और यह part तो यह कितना हो जाएगा 1 by 2 base यहां पर first वाले triangle के लिए 2 height 2 second वाले triangle के लिए भी base हमारा 2 है तो 2 unit है 2 से 4 तक और height भी आपकी 2 है यहां पर यह चपसम करेंगे तो यह हमें मिलेगा आपको 2 plus 2 which is equal to 4 हमारा जो required integral हो गया 0 to 4 mod x dx का जो integration 8 आया और 0 to 4 mod x minus 2 dx का आया आपको 4 तो हमारा जो final integration की जो value थी वह है 12 ठीके तश्टर साब graph बनाके mod function को तो बहुत easily कर सकते हो क्योंकि simple आपका triangle form होगा उसका area निकालना बहुत ही simple है base into height करके half base into height निकाल सकते हो पूरी calculations करने के आपको जरूरत नहीं है अब graph से बहुत ही simple बहुत ही कम time में इसको solve कर सकते हो ठीके तबी कुछ और problems करते हैं now the fourth problem is minus 3 to 3 mod x plus mod x plus 2 mod x minus to dx तहाँ पर हमने इसको पहले 3 intervals में प्रेक कर लेते हैं क्योंकि easily आप बहुत आराम से फिस अलग लग सब का निकाल सकते हो ऐसे आपको यह पूरे combined उसका graph करना पड़ेगा तो मैंने इसको break कर लिया तो मैं अलग-अलग सब के graph draw करके और area find out करके फिर add कर देंगे क्योंकि सब की graph हमें पता है बहुत है simple है जैसे सबसे पहले हम लिए mod y equal to mod x को अभी से integrate करें तो इसके बीज में जो area हमारा यह दो नो portion का हमें calculate करना है तो यह आपका both side symmetry है origin के बराबर यह दोनों तो हमें क्या करते हैं इसको ले लेते है two times कर देते है two times ठीक है बेस अब सब्सक्राइब अब आते है mod x-2 यह वाला area और यह पूरा complete तो इस case में आपका integration की जो value हो जाएगी तो सबसे पहले तो होके बड़े वाले triangle के लिए बेस हमारा 5 है 5 unit अब count कर लो है two से लेके minus 3 तक minus 3 to 2 आपके 5 unit और height भी आपके 5 आएगी क्योंकि x equal to minus 3 पे obviously x-2 की value होगी यह हो जाएगा one by two then अब छोटे वाले triangle के लिए one unit base one unit height okay this is equal to इसको solve करेंगे तो 25 by 2 plus 1 by 2 which is equal to okay जरीके से जब यह वाला अपका है mod x plus 2 इसका जो area निकलेगा अपका स्मॉल वाले triangle का सेम वही जो आपने x-2 के लिए x plus 2 सेम वही आएगी मिझे लग रहा तो यह जो आएगा हमारा अगे देखो आपका आप छोटे वाले triangle के लिए base height वही है सेम वही है ठीके बड़े वाले triangle के लिए base 5 और height 5 इसको solve के तो यह भी आपका 13 ही आएगा तो फैनल integration था उसकी जो value आएगी तो जो हमारा एड किया तो हमें कितना मिल गया आपको यह मिल जाएगा 35 तो हमारा जी final answer होगा 35 square unit तो इस integration की जो value आ गई वह हमारी 35 तो इस तरह से आप बहुत ही easily मंदब सबको solve कर सकते हो बस just आप उससे break करो सबके graph आपको पता ही है बस area निकालो और सबको just add them ठीके से एक last problem और है जिसको आपको solve करना तो इसका answer आएगा वह आएगा आएगा आपका तो थर्ड वाला integration होगा 124 mod x-3 dx ठीक है तीनों का अलग लग निकाल के आप फिर सबको add कर देंगे वह जादे हीजी है क्योंकि आपको सबकर बहुत अच्छे से पता है रही हो जाएगी इस intubation कि लिए कि तो आप इसे रहे है करना so that's all for today hope you like the video if you like the video please share and subscribe my channel and thanks for watching और शक्रीम आपका प्रणे से लिए आपको पीजियो से नेक्स विध लिए